के जोटी का जोर लगा रहे हैं जेल के अंदर बैट कर वह यहीं जोर लगा रहे हैं वह किंसी नहीं तरह से जेल से बाहर आएं और फिर से वह दिल्ली की developments अगर आप देखी यहां पर एक कहीं न कहीं जो एक समस्य नजर आती है अमादवी पार्टी या गडबंदन के साथ दिली के अगर बात की जाए तो एक मास वोट बैंक को साधनी की यहां पर एक मास जनता को आप कर सकते हैं तो हैमा इसीटे वानिया कडबंदन की न मैं साथ आप मैंस्तु आप देख रहे हैं न स sponsors को आपका बहुत स्वागत है मारे खास प्रोग्राम सियासी पंचनामा में. आज बात करने वाले हैं, दिल्ली की उस साथ लोग सभासीटों को लेकर घमासान मचा हुआ है. आपको बता दे, दिल्ली की वो साथ लोग सभासीटे जो अभी के लिए कही न कहीं बीजेपी के लिए भी उतनी महतुपूर है, जितनी आम आदमी पार्टी के लिए लेकिन केज़िवाल ले जब से वो जेल में गए हैं वहां पर कहीं न कहीं आम आदमी पार्टी की मुस्कले अब बढ़ते हुए नजर आ रही है क्या भाजपा उस पर अपनी पकड़ बना पाएगी और मायवती भी अब इस रण में कूती हुई कूटेंगे या फिर इस बार उनकी आम आदमी की जो पार्टी है उनकी सरकार दिल्ली में बनेगी या नहीं इन सभी सवालों के लिए हमारे साथ अक्षे महजूद है इनसे जानते हैं कि जस तरीके से साथ लोग सभा सीटों को लेकर अब कहीं न कहीं सियासी घमासान मसता दिखाई दे रहा है मायवति भी इस रण में पूद पड़ी है तो आपको क्या लगता है आक्षे कि क्लीन स्विप बीजेपी दो बार से करते होी नजर आई है तो किसका समिकरन बंटा हुआ दिल्ली में दिखाई दे रहा है कहीं न कहीं इस बात में तो अपकोई दॉरा न नहीं कुला है साथ में सोप्रसाफ कांग्रेस का हुआ 24 में आपकी जगा 2019 में सोप्रसाफ हुआ आम आदमी पार्टी टकर देती दिख रही थी लेकिन 19 में भी वो पूरी तरीके से विफल रही और वो चीज यहां पर फिर कुछ हद तक नजर आ रही है लेकि मजबूती कुछ है लेकिन मजबूती में आप देखिए आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का जिस तरीके से गड़्जोड हुआ है इसे में दो चीज़े मुझे लगता कहीं आधार बनेगी एक तो यहां पर यह कहीं कि दोनों का जो वोट बैंक आधार बनेगा आम आधी पार्टी का दिल चुनाबों में ने साफ तोर पर देखा जिस तरीके से यहां लगतार आम आधी पार्टी ने जीत दर्च कर खासरों पिछले दो चुनाबों में भारी बहुमत से जीत दर्च की तो कॉंग्रेस की इतनी मजबूती नहीं है लेकिन टकर देती जरूर नजर आ रही है वहीं अ पर आम आधी पार्टी ने जिस तरीके से प्रत्याशियों के नामों का एलान किया है चार सीटों पर या कॉंग्रेस में जो तीन प्रत्याशी हैं उनमें सब्सक्राइब करें तो सोशल मीडिया के चलते के वल वह मात्र चर्चित नाम है उसके अलावा जो अन्नी छे सीटों पर गडबंधन के प्रत्याशी है उनकी जो यहां पर जान पहचान है मुझे लगता है कि उनके अपने शेत्र उनके अपनी विधानसभा शेत्रों तक ही बहुत हद तक नजर आती है जब कि अब संसदे शेत्र की बात करेंगी तो दायरा बहुत जादा बढ़ जाता है आम दोर पर दिल्ली का अगर आप यहां पर देखेंगे समय करन तो एक लोकसभा राती है और जब एक विधायक लोकसभा लड़ता है तो उसे साथ में अन्य नौ और विधानसभाओं को यहां पर कवर कर करेंगे जो कहीं न कहीं एक मुश्किल परिस्तिती नजर आती क्योंकि आप देखेंगे आम चुनावों में बीते दो आम चुनावों में खासर पर 2019 के लोग सब चुनाव में ये बहुत हद तक देखने को मिला था उत्तर भारत के कई राज्यों में इसमें बिहार भी ता उत्तर प्रदेश भी दिल्ली भी था उस शेड़ी में राजिस्थान भी सब्सक्त कृष्जान से भी मिजयिय को जसे सबस्के उससवाल कि इस तरीके से दोले कि अपना घात लगा कर वैठी से में एक चुनाव को एक चुनाव में बड़ी10 मिल सकती लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है काया जील से बाहर आएंगे या नहीं हमारे साथ हैं, De PhD क्या जीए जिए से बाहर आहेंगे क्या नहीं, लेकिन कहीं न कहीं केजइवाल को गूम फिर कर फटकार ही लग रही है, उन्हें राहत मिलती नजर नहीं आ रही है। लेकिन अगर बात करें मनीश शवोद्यागों यह कि आज प्रकार से लगातार अपर याचिका दायर करते रहे हैं जमानत को लेकर तो पहले पहले यह चांज की कि उसको खारिज कर दीए तक दभारर से यांची का दायर की वह भी खारिज होगी लगाता ह। के दो याचिका जो हैं वो चारिज हो चुकी है तो अजली आदालत से जब अनकी इसकी अपीज 歌 पुज हो रही है उप्ले। और वो यह कह रही है कि अगर मनीश शोदिया को जमानत मिल जाती तो कहीं न कहीं अपने सबूतों के साथ छेड़ चाड़ कर सकते हैं उनमें कुछ बदलाब कर सकते हैं तो ऐसे में उनको जमानत देना कहीं न कहीं ये बहुत गलत सावित होगा और कहीं न कहीं सबूतों पर न तो क्या ऐसे में अबरार मेरे साथ मौजूद है इन से जानते हैं कि क्या जिस तरीके से आम आदमी पार्टी ने यह स्लोगन चालू किया इसका उनको कितना फायदा मिलता हुआ नजर आएगा कि इस बार जेल का जो जवाब होगा वोट से दिया जाएगा यह सिंपैथी जो है इसको लेकर कि आम आदमी पार्टी ने जो है शुरुवाती समय से ही इस साल के जो है लगातार रनिती बनाने शुरू कर दी थी और इस पूरे मामले को एड़े सी बैय की कारवाई को वो अपने पक्ष में भूनाना शुरू कर दिये थे और यही वज़ाए कि अभी आ से देखा जा रहा है कि हर जो है आम आदमी पार्टी के बड़े नेता के पीछे आप देखे के एक बैनर लगा होता है जिसमें अर्विन के जिरिवाल जेल के भी तरबंद होते हैं मुझे लगता है कि यह सारे तस्वीरों को पेश करके वो जनता का ध्याना कर्शित करना चा है वहीं भारती जनता पार्टी इस पूरे मामले पर यह जो है बातें लगातार कह रही है कि आम आदमी पार्टी जो इमांदारी का चोला पहने हुई है वो दरसल भरष्टा चार में संलिपत है और भरष्टा चार उधरले से उनकी पार्टी ने किया है शुराब अपकारिन इस पार लोग सबा के चुनाओं में यह जो चार सीटें आम आदमी पार्टी को मिलिया और बाकी के जो तीन सीटें हैं इंडिया कड़बंदन की उन तमाम सीटों पर जो इंडिया कड़बंदन की जीत होगी और आम आदमी पार्टी को इसका लाग मिलेगा बहले ही लोग लेकर के बैनबाजी हो या फिर उनकी पत्नी का बयान देना हो पार्ट के नेताओं का इस पूरे मुद्दे पर बोलते रहना हो यह तमाम चीजें इसलिए भी की जारी है ताकि जनता के जहन में यह मुद्दा जो है उजागर रहे और वोटिंग के दौरान इस पूरे मामले को जो है सोचते हुए वो कहीं नगाइं वोट करें कि यह जो है जो हीी जजे इसलिए कोफाने के साहज़र्श है तो मुझे लगता है कि मामला उनके लिए पायोदेशन दे डे दौ तरफां कहीं नजरा आरे términ would कूरा एप अब देखेंगे कि कैम्पेंज तरीके से चलाया जा रहा है कहीं न कहीं आतिशी इस बात को भी करते हुए न जरा रही है दस साल के कामों को लेकर बीजेपी के उपर सवाल खड़ी करते हुए न जरा रही है उन्होंने बोला कि बीजेपी ने पहले 15 लाग रुपए देने का बादा किया वो भी नहीं किया फिर पेट्रोल सस्ता करने का तो कहीं न गई यह वोट बैंक को भी जेपी कि खामियों को निकाल कर कहीं न कहीं आप पार्टी के लिए वोट गें करने की कोसिस कर रही है लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही है कि क्या अर्विंद केजरिवाल जे बाद सुनवाई होने जा रही है इससे पहले भी वो कई बार अपनी जमानतियाचिकाओं को चुनौतियां दे चुके हैं लेकिन हर बार उनको एक तरह से कहें तो सेडबाक ही मिला है नकारा ही गया है अगर वो बाहर आते हैं तो आप पार्टी के लिए यह एक संभाल लिए कि कि डिली की सडकों पर उतर कर वह इस बात का आश्वासन जंता को दिला रही है कि आप पार्टी एक बार फिर से दिल्ली में लेकिन अगर केजरिवाल आएंगे तो भारते जंता पार्टी के लिए चुनौती के रूप में कैसे सामने आएगा ये एक बहुत देखने वाली बात हो जे बिलकुल जोस तरीके से अब अर्विंद केज जिवाल अगर बाहर आते हैं तो भारती जंता पार्टी के लिए मुसीबत खड़ी हो सकती है जोस तरीके से सुनीता केज जिवाल ने पूरी कमान समाल लिए ऐसे में म हमारे साथ बने रहे हैं नेक्स नहीं न्यूज पर